नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तो आज के video में हम जानने वाले हैं कि 2022 में निवास प्रमाण पत्र के लिए हम घर बैठे कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बट उससे पहले यदि आपने पिछले दो वीडियो जाति प्रमाण पत्र एवं आय प्रमाण पत्र कैसे बनाएं को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपके मन में ना रहे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये तीन डॉक्यूमेंट्स जाति, निवास और आय प्रमाण पत्र ऐसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको हर सेक्टर में काम आ ही जाता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं कि आखिर आप अपना निवास प्रमाण पत्र बनाएंगे कैसे। सो वीडियो को इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप जिस भी फ़ोन में निवास प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं उस फ़ोन में आप किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। इसके बाद इस सर्च बार में सर्विस ऑनलाइन डॉट बिहार लिख के सर्च कर देंगे। यदि आप किसी अन्य स्टेट में रहते हैं तो आप इस बिहार की जगह अपने स्टेट का नाम डालेंगे। उसके बाद आप अपने स्टेट के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये बिहार राज्य सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ से आप अपना लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद जब आप इसे स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा R T P S services का, और इनमें से जो फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उस पर टैप करेंगे तो आपको फर्स्ट नंबर में ही देखने को मिल जाता है रेसिडेंटल सर्टिफिकेट के लिए, तो इस पर टैप कर देंगे। यहाँ से आप जिस भी लेवल से बनाना चाहते हो उसे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अब आपके सामने एक पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसको आपको फिल करना होगा। तो चलिए इसे जल्दी से फिल कर लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे अपने जेंडर के अकॉर्डिंग अपना अभिवादन चुनेंगे। यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है इंग्लिश में, फिर नीचे इसी नाम को हिंदी में टाइप करना होगा। यहाँ पे आप अपना फादर्स नेम डालेंगे इंग्लिश में। इसके बाद नीचे फिर इसी नाम को हिंदी में टाइप करेंगे। फिर नीचे यहाँ पे आप अपना मदर्स नेम डालेंगे इंग्लिश में। फिर नीचे इसी नाम को हिंदी में टाइप करेंगे। यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं कि जिसके भी आगे स्टार का साइन बना हुआ है उसे फिलअप करना जरूरी है, बाकी सबको आप छोड़ भी सकते हैं। तो चलिए इन सभी को मैं भी स्किप कर देता हूँ। नीचे से आप अपना स्टेट चुनेंगे, यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करेंगे, नीचे से आप अपना अनुमंडल चुनेंगे, यहाँ पे आपको अपना ब्लॉक डालना होगा। एंड इसके बाद आप यहाँ पे जिस कैटेगरी में भी आते हैं, जैसे कि ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, नगर परिषद, वो आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप चाहे तो इस सबको फिलअप कर भी सकते हैं, लेकिन मैं इसे छोड़ देता हूँ। नीचे से आप अपना विलेज नेम डालेंगे, यहाँ पे आप अपना पोस्ट ऑफिस नेम डालेंगे, नीचे से आप अपना थाना चुनेंगे एंड नीचे आपको अपना पिन कोड डालना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना होगा। तो चलिए इसे फ़ोन के गैलरी से सिलेक्ट कर लेते हैं। फ़ोटो का साइज केबी में होना चाहिए। यदि आपको फ़ोटो का साइज रिड्यूस करना नहीं आता है तो उस वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पे टैप करके आप आसानी से सीख सकते हैं। तो चलिए इसे जल्दी से यहाँ पे फ़ोटो सिलेक्ट कर लेते हैं।
इसके बाद यहाँ से आपको अपने निवास का एक प्रकार चुनना होगा कि आप अस्थायी है या फिर अस्थायी। इसके बाद आपको सेम इसी प्रकार का एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना होगा। यदि आप चाहते हो कि जो अभी हमने भर के आ रहा हो सारी अपने आप फिल हो जाए तो आप इस बॉक्स को टिक कर देंगे। इसके बाद नीचे आपको सिंपली इस बॉक्स में कैप्चा को फिल करना है एंड फाइनली कैप्चा डालने के बाद आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर टैप कर देंगे, ओके कर देंगे। इसके बाद आप चाहे तो यहाँ से अपने फॉर्म को चेक कर सकते हैं। यदि आपसे कोई गलती हो गई है तो आप यहाँ से फिर से एडिट वाले ऑप्शन पर टैप करके इसे एडिट करके फिर से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो हमने कोई गलती नहीं करा है तो सिंपली अटैच एंड एक्सक्योर वाले ऑप्शन पर टैप कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक दस्तावेज के तौर पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। ये दस्तावेज में आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि पहचान पत्र, Aadhaar card, driving licence, passport, कुछ भी दे सकते हैं। एंड नीचे उसका आपको फ़ोटो अपलोड करना होगा, तो चलिए इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड फोटो अपलोड करने के बाद आप सेव एंड एक्सक्योर वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। इसके बाद फॉर्म सबमिट करने से पहले आप अपने फॉर्म को एक बार चेक जरूर कर लें कि कहीं गलती तो नहीं हुआ है। एंड फाइनली चेक करने के बाद आप सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि आपका निवास प्रमाण पत्र बन गया है। ये रहा आपका रिसीविंग। आप इसे पीडीएफ फॉर्म एक्सपोर्ट भी करा सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आप एक्सपोर्ट टू पीडीएफ वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह एक पीडीएफ के फॉर्म में डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने घर बैठे ही बिना एक पैसा खर्च किए अपने मोबाइल फ़ोन से ही निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। और यदि आपके मन में कोई कन्फ्यूजन होता है, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।